इजराइल और फ़लस्तीन का जो युद्ध है, बल्कि मैं बार बार कहता हूं कि फ़लस्तीन पर, गाजा पट्टी पर इजराइल का जो हमला है 40 दिन से ज़्यादा पुराना हो चुका है और लगातार अपडेट्स आ रही हैं। आप जानते हैं अल शिफा हॉस्पिटल को बर्बाद कर दिया गया, तबाह कर दिया गया, लेकिन अभी तक अल शिफा हॉस्पिटल से कोई ऐसा सबूत नहीं मिल पाया है जिससे ये इजराइल साबित कर सके कि वहां पर हमास किसी भी तरह से ऑपरेट कर रहा था। दुनिया भर में इसकी लानत हो रही है, मलामत हो रही है। और सबसे बड़ी बात आई जब Rss, जिसके लोग लगातार इजराइल के साथ खड़े होने की बात कर रहे हैं और लगातार ये कह रहे हैं कि फ़लस्तीनियों के साथ जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है, उस Rss के चीफ mohan bhagwat कहते हैं कि सारी दुनिया में शांति से आंदोलन होना चाहिए। जिन्होंने गांधी का विरोध किया, जिन्होंने गांधी के शांतिपूर्ण आंदोलनों का विरोध किया, वो आज कह रहे हैं कि अहिंसा से ही सबसे सही रास्ता मिल सकता है। ये सारी की सारी शिक्षा फ़लस्तीनियों को दी जा रही है। वो ये बताना भूल जा रहे हैं कि हिंसा की शुरुआत 1948 में इजराइल ने की थी और फ़लस्तीन ने जब भी शांतिपूर्ण तरीके से विरोध करने की कोशिश की उसको कुचल दिया गया। इन सबके बीच नरेंद्र मोदी जी ने भी मलामत की है, मजम्मत की है जो इजराइल कर रहा है फ़लस्तीन में। लेकिन सऊदी अरबिया से एक ऐसी खबर आई है जो दिल तोड़ देती है। नमस्कार। इजराइल फ़लस्तीन पर सबसे बड़ी अपडेट तो यही है कि हमारे भारतवर्ष के आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बाकायदा कंडेम किया है फ़लस्तीन में जो औरतों, बच्चों और आम शहरियों की हत्या हो रही है उसको कंडेम किया है। नरेंद्र मोदी जी ने बिल्कुल साफ-साफ कहा है कि फ़लस्तीन में जिस तरह से आम शहरियों की, आम नागरिकों की हत्या हो रही है उसका समर्थन नहीं किया जा सकता, वो गलत है। आप लोगों को याद होगा कि जब हमास ने हमला किया था तो प्रधानमंत्री मोदी ने उस समय भी बाकायदा कंडेम किया था इस बात को कि जिस तरह इजराइल के शहरियों पर हमला किया गया वो गलत है। उसके बाद नरेंद्र मोदी जी ने, भारत सरकार ने बाकायदा फ़लस्तीन के लिए सहायता सामग्री भी भिजवाई थी। पहली बार जब यूएन में वोट हुआ युद्ध रोकने के लिए तो उस समय तो भारत ने उससे एब्सटेन किया था। क्यों एब्सटेन किया था आज तक मैं नहीं समझ पाया। लेकिन इजराइल जो बस्तियां बसा रहा है फ़लस्तीन के अंदर, गजा पट्टी के अंदर, उसको रोकने को लेकर यूएन में जो प्रस्ताव आया था, भारत ने उसके समर्थन में वोट किया। यानी भारत ने यह वोट किया कि इजराइल जो गाजा के अंदर बस्तियां बसा रहा है वो गलत है, गजा फ़लस्तीनियों का है और इस तरह की बस्ती नहीं बसनी चाहिए।
भारत का शुरू से स्टैंड रहा है टू स्टेट सोल्यूशन का। कई बार लोग कमेंट में आके पूछते हैं कि आप टू स्टेट सोल्यूशन कहते हैं, इसका मतलब क्या है। मैं बता दूं, हालांकि कई बार मैं बता चुका हूं कि 1948 में, 1947-48 में यूएन ने पूरे के पूरे फलस्तीन को दो हिस्सों में बांटा था, 45% फलस्तीनियों के लिए और 55% इजरायलियों के लिए। यानी दो स्वतंत्र देश बनने की बात थी, एक फलस्तीन और एक इजराइल। इसी को टू स्टेट सोल्यूशन कहते हैं। यह अलग बात है कि तब से लेके अब तक पंचानवे परसेंट से भी ज्यादा क्षेत्र पे इजरायलियों ने अवैध कब्जा किया हुआ है। अवैध इसलिए क्योंकि यूएन ने जो बंटवारा किया था उसके आगे है ये, उससे ज्यादा है। यूएन ने उनको सिर्फ 55% दिया था, लेकिन वो 95% कब्जा कर चुके हैं। जैसे जैसे ये युद्ध बढ़ रहा है और खास तौर पर अल शिफा हॉस्पिटल पर कब्जे के लिए इजराइल ने जो कुछ किया, हम उनकी फोटोज भी नहीं दिखा सकते हैं। अगर मैं वो फोटो और वीडियो यहां पे दिखा दूंगा तो यूट्यूब तुरंत इस वीडियो को ब्लॉक कर देगा। पहले भी मेरे वीडियोस वो ब्लॉक कर चुका है। तो जो वीडियोस पूरे सोशल मीडिया पे हैं, ट्विटर पे हैं, बाकी जगहों पे हैं, यहां मैं नहीं दिखा सकता। लेकिन आप बस ये समझ लीजिए कि कोई भी शरीफ आदमी अगर वहां पर होता, कोई भी ईमानदार आदमी अगर उसको देखता, कोई भी आदमी जिसके सीने में जरा सा दिल बचा हुआ है अगर उसको देखता तो वो दहल जाता कि कैसे छोटे-छोटे बच्चों को तबाह किया गया, कैसे बच्चों की डिलीवरी नहीं हो पाई, आधे विकसित हुए बच्चे पैदा हुए, कैसे जो बच्चे जिनका इलाज चल रहा था वो मारे गए, औरतें मारी गईं, डॉक्टर मारे गए। 25 से ज्यादा रिपोर्टर्स की अभी तक हत्या हो चुकी है। चुन चुन के उनके घरों पर बम गिराया जा रहा है। एक बेहद पुराना चर्च था वहां पर, सबको लग रहा है कि सिर्फ मुसलमानों का मामला है, एक बेहद पुराना चर्च था वहां पर, उस चर्च को गिराया जा चुका है। अभी यरूशलेम के पास बहुत लंबे समय से, शुरुआत से ही आर्मीनियाई जो ईसाई वहां पर बसे हुए हैं, उन्होंने कहा कि हमारे अस्तित्व को खतरा है। तो इजराइल फ़लस्तीन का युद्ध जो है ना, वो हिंदू मुसलमान का मामला नहीं है, पहली बात। यहूदी मुसलमान का भी मामला नहीं है। मैं कई बार बता चुका हूं कि वहां पर जो यहूदी फ़लस्तीन के समर्थन में हैं उनके खिलाफ भी अत्याचार हो रहा है। आर्मेनिया में जो ईसाई बरसों से वहां पर रह रहे हैं, और बरसों नहीं सैकड़ों बरसों से वहां पर रह रहे हैं, उनका कहना है कि उनके अस्तित्व पर भी खतरा हो चुका है। मैं आपको बताऊं कि इराक पर जब हमला हुआ था उस समय जो इजरायली यहूदी थे उनके साथ भी जियोनिस्ट जो हैं, इजराइल के जो जियोनिस्ट हैं, उन्होंने बहुत ख़राब व्यवहार किया था, उनकी हत्या की थी। तो ये मामला धर्म का मामला नहीं है। जिन मूर्खों को ये लगता है कि ये धर्म का मामला है, उनको एक बार वहाँ का इतिहास, हालिया इतिहास पिछले 50 सालों का पढ़ना चाहिए, जहां जियोनिस्टों ने सिर्फ पैसों के लिए और अपना कब्जा बनाने के लिए मुसलमान, ईसाई, यहूदी जो भी उनके खिलाफ थे, सबके खिलाफ कार्यवाही की है।
खैर, मैंने शुरुआत की थी कि नरेंद्र मोदी जी ने बाकायदा मजम्मत की है, वहां पे शहरियों की हत्या की, और सिर्फ अकेले मोदी जी नहीं हैं, पूरे दुनिया में अब इस चीज़ की मजम्मत हो रही है। आप देख चुके हैं, मैं कई बार दिखा चुका हूं, फिर से आप देख सकते हैं कि कितनी जगहों पर इसका विरोध हुआ है। पूरे यूरोप में जुलूस निकला है। एक बड़ी खबर आज मैंने देखी जिसको देख के मुझे बहुत अच्छा लगा कि नेपाल के अंदर वहां के हिंदू लोगों ने फ़लस्तीन के समर्थन में बाकायदा जुलूस निकाला। नेपाल में फ़लस्तीन, नेपाल जैसा छोटा सा देश, अमेरिका और इजराइल की सारी धम, धमकियों से बेपरवाह अपने यहाँ बाकायदा एक जुलूस निकल, निकालता है फ़लस्तीनियों के समर्थन में। ब्राज़ील के जो राष्ट्रपति हैं, जो यहूदी नहीं हैं, जो मुसलमान नहीं हैं, लूला साहब, उन्होंने बाकायदा बयान देकर इजराइल की हरकतों की मजम्मत की है। अल शिफा हॉस्पिटल के ऊपर हुई बमबारी की मजम्मत की है। और ये अल शिफा का जो सारा का सारा मामला था, इजराइल अब भी दावा कर रहा है कि उसको कोई टनल मिल गई है, लेकिन दुनिया में कोई भी उसके ऊपर भरोसा करने को तैयार नहीं है। वीडियो जारी किए गए कि यहाँ हथियार हैं, पता चला कि पांच या दस बंदूकें वहां पे दिखाई दे रही थी। कई वीडियोस तो वापस ले लिए गए, डिलीट मार दिए गए कई सारे वीडियोस, क्योंकि वो फर्जी वीडियोस थे। मैं आपको बता चुका हूं कि फेक न्यूज के मामले में इजराइल दुनिया का सरताज है। अल शिफा हॉस्पिटल पे उसको कुछ नहीं मिला है। अल शिफा पे वो सिर्फ इसलिए कब्जा करना चाहता था कि अल शिफा में चूंकि इलाज हो जा रहा था तो नागरिक वहां से जा नहीं रहे थे। वो नागरिकों को साउथ से नॉर्थ गजा भेजना चाहता है ताकि साउथ गजा खाली हो जाए, जिसके पास मैंने आपको बताया था कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में गैस है, अरबों की गैस है वहाँ पर, उस गैस पर उसका कब्जा हो जाए, उस इलाके पर उसका कब्जा हो जाए। और इसलिए सारी दुनिया से झूठ बोल रहा है कि अल शिफा में हमास का कोई बहुत बड़ा अड्डा था या कोई टनल थी जिससे हमास जुड़ता था। ये सब बेकार की बात है, प्रूव हो चुकी है। आप twitter पे लगातार अगर देखिए तो आपको समझ में आता है कि इजराइल अपने ही वीडियो जारी कर रहा है, फिर डिलीट कर दे रहा है, कभी कुछ कह रहा है, कभी कुछ कह रहा है। लेकिन सच्चाई ये है कि जिस तरह से सद्दाम हुसैन के यहाँ से कोई रासायनिक हथियार नहीं मिले थे, वैसे ही अल शिफा से ऐसा कुछ नहीं मिला है जिससे साबित हो कि वो हमास का हेडक्वार्टर है। अल शिफा में काम किए हुए बहुत सारे डॉक्टर्स और बहुत सारे लोग साफ साफ बयान दे चुके हैं कि हम बीसियों वर्ष वहाँ पर रहे और हमें ऐसी कोई चीज़ दिखाई नहीं दी। और जो लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं उन रिपोर्टर्स के ऊपर हमला करने की कोशिश हो रही है। मैंने आपको बताया कि 26 से ज़्यादा रिपोर्टर्स की हत्या हो चुकी है। तो मैं आपको बता रहा था कि हिंदुस्तान में भारत के प्रधानमंत्री ने मजम्मत की। मैं आपको बता रहा था कि लूला जो ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं उन्होंने इजराइल की मजम्मत की। मैंने आपको बताया कि नेपाल में बाकायदा जुलूस निकाला। एक बहुत बड़ी हीरोइन है हॉलीवुड की एंजेलिना जोली, उन्होंने बाकायदा बयान जारी करके कहा कि इजराइल जो कुछ कर रहा है वो गलत है। लेकिन सऊदी अरेबिया, अरबों का देश जहां अरब हैं, सऊदी अरबिया में एक ऐसी घटना हुई जो सोचने पर मजबूर कर देती है कि फ़लस्तीन के हालात के लिए असल में सिर्फ अमेरिका और इजराइल जिम्मेदार हैं या अरब मुल्क खुद जिम्मेदार है। हुआ ये कि सऊदी अरबिया में एक ब्रिटिश एक्टर और प्रेजेंटर हैं इस्लाह अब्दुल रहमान। इस्लाह अब्दुल रहमान साहब मक्का गए हुए थे अपनी धार्मिक यात्रा पर, हज करने गए हुए थे अपने परिवार के साथ, और इस यात्रा में उन्होंने फ़लस्तीनी कैफिया जो होता है वो काफिया पहना हुआ था। इस वजह से उनको गिरफ्तार कर लिया गया। यानी अरबों के देश सऊदी अरबिया में फ़लस्तीन का समर्थन करने वाले ब्रिटिश एक्टर और प्रेजेंटर को गिरफ्तार कर लिया जाता है। नेपाल में जुलूस निकलता है, अमेरिका में जुलूस निकल रहा है, जर्मनी में जुलूस निकल रहा है, ब्रिटेन में जुलूस निकल रहा है। ब्रिटेन में तो जो जुलूस निकला उसकी मजम्मत करने के लिए जो वहां की मिनिस्टर थी एक, उनको बर्खास्त कर दिया गया, जबकि ब्रिटेन इजराइल और अमेरिका के साथ है। सारी दुनिया में विरोध हो रहा है, टर्की में विरोध हो रहा है, अरब कंट्रीज में भी विरोध हो रहा है, लेकिन सऊदी अरबिया में जो खुद एक अरब मुल्क है, वहां पर एक आदमी को इसलिए गिरफ्तार कर लिया जाता है क्योंकि वो फलस्तीन का समर्थन कर रहा था। ये बहुत छोटा सा नुक्ता है, लेकिन इस नुक्ते को जब आप समझने की कोशिश करेंगे तो आपके समझ में आएगा कि चाहे सद्दाम की तबाही हो, चाहे लीबिया में गद्दाफी की तबाही हो और या फ़लस्तीन की तबाही हो, कुछ अरब मुल्क ऐसे हैं जिन अरब मुल्कों ने इन सब तबाहियों में अमेरिका का साथ दिया है। मैं बार-बार कहता हूं कि उम्मत की बहुत बात की जाती है। बहुत सारे हिंदुस्तानी मुसलमान ये उम्मीद करते हैं कि हमारे साथ जब बुरा हुआ कुछ तो अरब देश हमारे साथ खड़े होंगे। जो अरब देश अपने ही साथी अरबों फ़लस्तीनियों के साथ नहीं खड़े हो पा रहे हैं, वो आपके साथ क्या खड़े होंगे। और सोच के देखिए कि इजराइल इतना ज़्यादा कुछ वहां पे कर रहा है, तबाही मचाए हुए है, घर टूट गए, बेकरियां टूट गई, मस्जिदों पे हमला हो रहा है, चर्च तोड़े गए, कितने शहरी मार दिए गए, दस हज़ार से ज़्यादा शहरी मार दिए गए, चार हज़ार से ज़्यादा बच्चे मार दिए गए, औरतें मार दी गईं, पूरे के पूरे परिवार तबाह हो गए। इतना सब कुछ हो रहा है, किया क्या गया? एक सम्मेलन बुलाया गया, उस सम्मेलन में ज़बानी जमा खर्च हुआ, कोई प्रस्ताव नहीं पास हुआ। और जब प्रस्ताव यह आया उसमें कि इजराइल को पूरी तरह से बायकॉट किया जाए, तो यही सऊदी अरबिया और बाकी सारे देश मिलकर उस पर फच्चर लगाते हैं और वो प्रस्ताव नहीं पास हो पाता है। और अब सऊदी अरबिया में फ़लस्तीन का समर्थन करने के लिए एक आदमी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। ये सारी चीज़ें क्या बताती हैं? दुनिया को मान भले लिया जाए कि धर्म के आधार पर दुनिया बटी है, धर्म सबके अलग अलग होते हैं, जो सुन रहे हैं उनके धर्म हो सकता है अलग हो, जो बोल रहा है उसका धर्म अलग हो। अमेरिका के अमेरिका में ईसाई बहुत हैं, इजराइल में यहूदी हैं, कुछ जगहों पे मुसलमान हैं, हमारे देश में हिंदू बहुतायत हैं, लेकिन लगता ज़रूर है दुनिया धर्म के नाम पर बटी हुई है। असलियत यह है कि दुनिया पैसे रुपए के नाम पर बटी हुई है और दो हिस्सों में बटी हुई है। एक हिस्सा उन लोगों का है जो हक की बात करते हैं, एक हिस्सा उन लोगों का है जो जहां भी किसी पर अत्याचार होता है, जहां भी जो मजलूम होता है उसके साथ खड़े होते हैं। इसीलिए हमारे जैसे लोग, चाहे पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ कुछ बुरा हो, चाहे हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ बुरा हो, चाहे फ़लस्तीन में फ़लस्तीनियों के साथ बुरा हो रहा हो, चाहे किसी भी देश में किसी के साथ भी बुरा हो रहा हो, जहां भी जो अकलियत है, जो अल्पसंख्यक हैं, उनके खिलाफ जहां भी अत्याचार हो रहा है उसके खिलाफ खड़े होते हैं। आखिर सोचिए, एंजेलिना जोली जो इतनी बड़ी एक्टर हैं, इतनी सक्सेसफुल हैं, हॉलीवुड की बड़ी एक्टर हैं, सारी दुनिया में उनके फैंस हैं, उन्हें क्या पड़ी थी फ़लस्तीन के पक्ष में बोलने की? और वो भी तब जब वो जानती हैं कि हॉलीवुड से लेके अमेरिका में यहूदी जो हैं और जियोनिस्ट जो हैं वो बहुत प्रभावी हैं, उनके बिजनेस पर नुकसान हो सकता है, उनके काम पर नुकसान हो सकता है। वो तो मुसलमान नहीं है, उन्हें क्या पड़ी थी फ़लस्तीन पे बोलने की? लेकिन हक की आवाज़ के साथ खड़े होने के लिए वो फ़लस्तीन के फेवर में, पक्ष में बोलती हैं। लूला ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं, उन्हें क्या पड़ी है फ़लस्तीन के फटे में हाथ डालने की, अपना नुकसान कराने की? लेकिन हक बात के साथ वो खड़े होते हैं। मैक्रॉन फ्रांस के प्रमुख हैं, फ्रांस लगातार साथ रहा है अमेरिका और इंग्लैंड के, लेकिन वो भी कहते हैं कि इजराइल के इजराइल जिस तरह से शहरियों पे बमबारी कर रहा है वो गलत है। कितने हीरोइन, कितने प्लेयर, कितने सारे लोग आगे आकर बोल चुके हैं कि फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है वो गलत है। नेपाल जैसा देश छोटा सा, एक तरफ हिंदुस्तान एक तरफ चीन, छोटा सा मुल्क, हिंदुओं की बहुतायत, उसे क्या पड़ी है फ़लस्तीन के पक्ष में कुछ कहने की? लेकिन वहां के हिंदू नागरिक जुलूस निकालते हैं फ़लस्तीन के पक्ष में। क्यों? अगर सब कुछ केवल धर्म के आधार पर होता तो वो चुपचाप अपने घर बैठे रहते, लेकिन क्यों निकालते हैं वो जुलूस? इसलिए क्योंकि वो हक बात के साथ खड़ा होना चाहते हैं, वो मजलूम के साथ खड़ा होना चाहते हैं। दुनिया भर के मुल्कों में, पूरे सोचिए यूरोप में जुलूस निकल रहे हैं। यूरोप में तो मुसलमान नहीं है, जुलूसों में निकलने वाले सारे लोग मुसलमान तो नहीं हो सकते। वहां के अमेरिका में यहूदी लड़की आगे आके, यहूदी स्टूडेंट्स आगे आके बाकायदा जुलूस निकालते हैं और कहते हैं कि नॉट इन माई नेम, मेरे नाम पे ये सब मत कीजिए। जियोनिस्ट अलग हैं, यहूदी अलग हैं। ये जो कुछ कर रहे हैं ये किसी यहूदी के लिए नहीं कर रहे हैं। यहां तक कि इजराइल में रहने वाले बहुत सारे यहूदी इसकी मुखालिफत कर रहे हैं, जिसके चलते दमन झेल रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? अगर सब कुछ धर्म के आधार पर होता, अगर सब कुछ धर्म के आधार पर बटा होता, तो फिर तो मुसलमानों के अलावा किसी को बोलना ही नहीं चाहिए था। मैं भी यहां पे खड़ा होकर क्यों बोल रहा हूं? मुझे क्या पड़ी है फ़लस्तीन से? न फ़लस्तीन में मेरी ज़मीन है, न फ़लस्तीन में कोई मेरा रिश्तेदार है, न फ़लस्तीन की आज़ादी से मेरा कोई फ़ायदा होना है, न फ़लस्तीन की ग़ुलामी से मेरा कोई नुकसान होना है। लेकिन हम सब क्यों बोल रहे हैं? इसलिए बोल रहे हैं कि फ़लस्तीनी मज़लूम हैं, फ़लस्तीनियों के साथ अत्याचार हो रहा है, अन्याय हो रहा है।
तो जो अत्याचार और अन्याय के खिलाफ खड़ा होता है वो धर्म नहीं देखता, वो मजहब नहीं देखता। आजकल हमारे देश में ऐसे लोग हो गए हैं कि अगर किसी की हत्या हो जाए तो पहले देखते हैं कि हत्या करने वाला किस धर्म का है, और फिर देखते हैं कि जिसकी हत्या हुई है वो किस धर्म का है, फिर उसके हिसाब से अपना समर्थन या विरोध तय करते हैं। ये छोड़िए, जिना हो जाए, बलात्कार हो जाए तो भी ऐसे ही तय करते हैं। जम्मू का केस आपको याद होगा, जहां एक मासूम बच्ची के साथ ये सब हुआ और जो जालिम थे उनके पक्ष में बाकायदा जुलूस निकला, जालिमों के पक्ष में जुलूस निकला, मजलूम को किनारे छोड़ दिया गया। सोच के देखिए कि सऊदी अरबिया मुसलमानों का देश, अरबों का देश, न पैसे की कमी है न रुपए की कमी है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर सब कुछ धर्म के आधार पर होना था तो सऊदी अरबिया को, चाहे यूएई को, खुल के खड़ा होना था इसराइल के खिलाफ, खुल के खड़ा होना था फ़लस्तीनियों के खिलाफ। लेकिन वहां पर फ़लस्तीनी कैफिया पहनकर फ़लस्तीन का समर्थन करने के लिए एक ऐसे आदमी को गिरफ्तार कर लिया जाता है जो इंग्लैंड में रहता है, अपना काम करता है, सफल एक्टर है, प्रेजेंटर है, उसे कुछ नहीं पड़ी थी समर्थन की, लेकिन जब वो समर्थन करता है तो उसको इंग्लैंड, अमेरिका या हिंदुस्तान में नहीं, उसको एक अरब मुल्क में गिरफ्तार किया जाता है, एक अरब देश के मजलूमों का समर्थन करने के लिए। तो इसराइल फ़लस्तीन युद्ध जारी है, 40 दिन से ऊपर हो गए, बातें बहुत हो रही हैं लेकिन एक्शन कुछ नहीं हो रहा है ऐसा जिससे इसराइल को रोका जा सके कि बस भाई बहुत जुल्म हुआ, अब ख़त्म करो। बातें बहुत हो रही हैं लेकिन फ़लस्तीन के पक्ष में बोलने के अलावा, चाहे वो तुर्की के आर्दोगन हो चाहे कोई भी हो, बोलने के अलावा आगे बढ़कर करते कुछ नहीं दिख रहे हैं। युद्ध चल रहा है वहां पर और युद्ध चल रहा है। हमास ने अभी हार नहीं मानी है, लेकिन एक सच्चाई तो है कि ये जो तबाही फ़लस्तीन के ऊपर आई है उसके लिए कहीं ना कहीं हमास भी तो जिम्मेदार है। मैं अच्छी तरह से इतिहास जानता हूं कि किस तरह से शांतिपूर्ण आंदोलनों का दमन किया है इसराइल ने, वो सब जानता हूं। लेकिन बिना अपनी ताकत को नापे हुए जिस तरह का हमला किया उसने 2 दिन के लिए दुनिया को चौंकाया ज़रूर, लेकिन उसकी कीमत चुका रहे हैं गजा पट्टी में रहने वाले मासूम लोग। सैकड़ों हजारों लोग मारे जा रहे हैं ये जो हिंसा की गई, इस हिंसा के परिणाम से। हिंसा गलत थी, सही थी, ये सब फैसला इस बात से तय होता है कि आप कहां पे खड़े हैं, लेकिन सच्चाई तो यही है कि युद्ध चल रहा है। ये भी एक सच्चाई है कि इजरायली फोर्स के लोग भी मारे जा रहे हैं। 35-40 से ज़्यादा इजरायली फोर्सेस के लोगों के मारे जाने की खबर आई है। बहुत सारे टैंक उड़ा दिए गए हैं, बहुत सारी जगहों पर हमले हो रहे हैं, ये सब हो रहा है। लेकिन इन सब के बावजूद अगर कोई वाकई मुसीबत में है, अगर कोई वाकई दर्द झेल रहा है, तो वो आम फ़लस्तीनी है, गाजा पट्टी का और वेस्ट बैंक में रहने वाला आम शहरी है, जिसके स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, बेकरी, घर सब जला दिए गए हैं, जिसको एक बार फिर से अपना घर छोड़ के दर बदर होने के लिए मजबूर किया गया है। और हालात ऐसे हैं कि यूनाइटेड नेशंस की सहायता तक नहीं पहुंच पा रही है। मरीज़ हैं लेकिन उनका इलाज करने की कोई व्यवस्था नहीं है, डॉक्टर्स की जान जा रही है, रिपोर्टर्स की जान जा रही है, जाने कितने डॉक्टर मारे गए, और आज हालत यह है कि अल शिफा हो या कोई भी हॉस्पिटल हो, उसके पास ना तो इतने संसाधन हैं, ना एनर्जी है कि जितने लोग घायल हो रहे हैं, जितने लोग अस्पताल में आ रहे हैं उनका इलाज किया जा सके। बहुत ख़राब हालात में वहाँ पे सारा कुछ है और इसके लिए सब जिम्मेदार हैं, इसके लिए विश्व शक्तियाँ जिम्मेदार हैं जिन्होंने इसराइल को इस हमले की इजाज़त दी, जो बच्चों के और औरतों के और बाकी सबके मारे जाने को सेल्फ डिफेंस कह रहे हैं, जो युद्ध विराम के ख़िलाफ़ हैं, जो युद्ध विराम नहीं होने दे रहे हैं, जो बिडेन जैसे लोग जो कह रहे हैं कि युद्ध विराम तब तक नहीं होगा जब तक हमास ख़त्म नहीं होगा। हमास ख़त्म हो रहा है कि नहीं ये तो हम नहीं जानते अभी तक, लेकिन इतना ज़रूर जानते हैं कि गाजा पट्टी में फ़लस्तीनियों को ख़त्म करने का काम किया जा रहा है। और इन सब के बीच सारी दुनिया भले कुछ भी कह रही हो, लेकिन अरब मुल्कों में जिस तरह की खामोशी है, वहाँ की जनता, वहाँ की आवाम ज़रूर सड़क पे आ रही है, लेकिन वहाँ के जो हुक्मरान हैं वो जिस तरह खामोश हैं, जिस तरह से वो अमेरिका के साथ गले में बाहें डाले हुए हैं, जिस तरह से वो बातों से आगे बढ़ने को तैयार नहीं हैं, सच कहूँ दर्द होता है ये कहते हुए, लेकिन फ़लस्तीनियों के लिए कोई रोशनी फ़िलहाल दिखाई नहीं देती। हम और आप और कुछ तो नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम जितनी भी अपनी कमज़ोर आवाज़ है उस आवाज़ को फ़लस्तीन के पक्ष में बुलंद कर सकते हैं कि हाँ, सारी दुनिया भले ख़िलाफ़ हो, लेकिन हमारे जैसे लोग हर मज़लूम के साथ हैं और इसीलिए फ़लस्तीन के साथ भी हैं। इतनी सी बात मुझे करनी थी। मैं सार्वजनिक रूप से धन्यवाद करना चाहूँगा अपने देश के प्रधानमंत्री मोदी जी का कि कम से कम उन्होंने मलामत तो की, कम से कम ये तो कहा कि शहरियों के ऊपर जो बम गिर रहा है वो सही है, वरना अपने आप को उनका समर्थक बताने वाले जो हमारे यहाँ ट्रॉल्स हैं दक्षिणपंथी, वो तो ऐसे इंजॉय कर रहे हैं फ़लस्तीनियों के मारे जाने का जैसे हैवान हो गए हों जो हर लाश को देखकर खुश होता है। मैं इन लोगों से सवाल तो नहीं पूछता, लेकिन इन लोगों को सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि जो दूसरों की मौत पर खुश होता है, जो दूसरों की तबाही पर खुश होता है, उसकी तबाही बहुत दूर नहीं होती है। आज इजराइल जीतता हुआ दिख रहा है, आज फ़लस्तीन बर्बाद होता हुआ दिख रहा है, लेकिन दुनिया बड़ी अजीबो-गरीब है। कल क्या होगा, और मैं बहुत ताकत के साथ इस बात को कहना चाहता हूं कि इसका असर सिर्फ इजराइल और फ़लस्तीन तक महदूद नहीं रहेगा, इसका असर उसके आगे जाएगा और आज नहीं तो कल अपनी ज़िंदगी में ही हम इजराइल को अपनी इस खुराफात का फल भुगतते हुए देखेंगे। आज के लिए इतना ही। आगे जैसे जैसे अपडेट्स आती हैं उन अपडेट्स को मैं लेकर आपके सामने आता रहूंगा। हमारे वीडियोस देखते रहिए। अगर हमारी बात सही लगती है तो इसको दूर तक पहुंचाने में मदद कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को भेजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि हम जो अपडेट करते हैं वो आपको मिलती रहें। और इससे आगे बढ़कर अगर आप हमारी मदद करना चाहते हैं तो जहां आप ये वीडियो देख रहे हैं उसके ठीक नीचे सुपर thanks का ऑप्शन है। पहला कमेंट जो हम करते हैं, जो पिन कमेंट होता है, उसको खोल के आप देखेंगे तो हमारी मदद आप कैसे कर सकते हैं उसके ऑप्शन है। आप हमारे मेंबर बन सकते हैं, डायरेक्ट फाइनेंशियल मदद कर सकते हैं, सुपर thanks दे सकते हैं और लाइक कमेंट Subscribe तो कर ही सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी। आप हमें ताकत देंगे तो हम कैमरे और सत्ता दोनों की आंख में आंख डालकर सच कह सकेंगे। बहुत शुक्रिया।